सब्जी तो कई तरीके की खाई होगी आपने, लेकिन इतनी टेस्टी सब्जी आज तक नहीं खाई होगी। चलिए आज बनाते हैं बहुत ही लाजवाब एकदम नए तरीके से गाजर की सब्जी। इतनी ज़्यादा टेस्टी, इतनी ज़्यादा पसंद आएगी आपको कि आपने अगर इसे एक बार बनाकर खाया तो आप इसे हमेशा बनाना पसंद करेंगे। सुपर टेस्टी लगती है। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
कम तेल में गाजर की लाजवाब सब्जी बनाने के लिए हमने गाजर लिए हैं। गाजर को छील लिया है, धुल लिया है, इसको बड़े-बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। जितनी ज़्यादा सब्जी आपको बनाना हो उतनी ज़्यादा गाजर लीजिए और गाजर किसी भी कलर की आप ले सकते हैं। इसे मिक्सी के जार में डालना है और बिना पानी के ही इसे पीस कर तैयार करना है। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। बिना पानी के भी ये एकदम बारीक हो जाती है, तो पानी बिल्कुल ना डालें, नहीं तो फिर हमें बेसन ज़्यादा यूज करना पड़ेगा। तो इस तरीके से हमने गाजर को पीस लिया है बिना पानी के। अब हम इसमें डालेंगे दरदरा किया हुआ लहसुन, अदरक और मिर्ची। अच्छे से टेस्ट के लिए एक बारीक कटी हुई प्याज डालेंगे, हरा धनिया डालेंगे। मसालों में एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच के करीब गरम मसाला डालेंगे, आधा चम्मच देगी मिर्च डालेंगे, एक कटोरी के करीब बेसन डालेंगे, नमक स्वादानुसार डालना है और एक पिंच हींग डालेंगे। हींग डालना बिल्कुल भी ना भूलें, इसे महक और टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है, तो इसे भी डालें। और अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मसल मसल कर मिला लेंगे। इसमें पानी बिल्कुल भी ना यूज करें, नहीं तो ये एकदम पतला सा बैटर तैयार हो जाएगा। तो हमें बैटर नहीं, डो जैसा तैयार करना है। आप देख सकते हैं बिना पानी के ये बढ़िया सा डो जैसा तैयार हो गया है। तो इसे हम साइड में रखते हैं और एक प्लेट में घी या तेल लगाकर इसे चिकना कर लेंगे। प्लेट ऐसी होनी चाहिए कि भाप ऊपर तक जा सके, यानी कि इसे हमें भाप में पकाना है तो ऐसी प्लेट हमें लेना है कि भाप ऊपर तक जा सके। थोड़ा थोड़ा सा डो हाथ में रखेंगे और इसको अपनी मनपसंद किसी भी शेप में बना लेंगे। मैं इसे तीन तरीके से बना रही हूँ, आपको जिस भी शेप में बनाना हो उस शेप में बना सकते हैं। इसे आप नाश्ते के रूप में ऐसे भी सर्व कर सकते हैं या आप इसकी सब्जी बनाकर इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है। तो मैं इसे तीन तरीके से बना रही हूँ, तो कुछ मैं इसे ऐसे ही सर्व करूँगी और कुछ की सब्जियाँ बना लूँगी। इस तरीके से हमें टेस्टी सा नाश्ता भी खाने को मिल जाएगा और टेस्टी टेस्टी सब्जी भी। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने इसे शेप दे लिया है। कढ़ाई में पानी भी गर्म कर लिया है। अब ये प्लेट ऊपर रखते हैं और ऐसी थाली से इसे ढकेंगे जिससे कि भाप बाहर बिल्कुल भी ना जाए। तो इसे ढक देंगे और 10 मिनट तक इसे ऐसे ही पकने देंगे। गैस के फ्लेम को मीडियम कर दें और मीडियम फ्लेम पर इसे पकने दें।
जब तक ये नाश्ता पकेगा तब तक हम ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। तो कढ़ाई में हमने सरसों का तेल गरम किया है। इसमें हम जीरा और मेथी दोनों का ही तड़का लगाएंगे। जैसे ही जीरा चटकने लगे, अदरक, लहसुन, मिर्ची और प्याज का पेस्ट डालेंगे। इसे हमें सुनहरा होने तक भून लेना है। गैस के फ्लेम को मीडियम रखें और इसे थोड़ी देर तक भून लें। इसे फटाफट से चलाते रहें, ये बिल्कुल भी जलनी नहीं चाहिए। जैसे ही प्याज हल्के हल्के सुनहरी होने लगे तब हम इसमें डालेंगे पिसे हुए टमाटर। दो लाल लाल से टमाटर हमने पीस कर तैयार किए हैं। इसके साथ ही थोड़ा सा पानी भी डालेंगे और इसे फटाफट से चला देंगे ताकि प्याज नीचे बिल्कुल भी ना जले। एक गाजर के एकदम नन्हे नन्हे टुकड़े करके डालेंगे, इसे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। मसालों में एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच देगी मिर्च डालेंगे। देगी मिर्च आपको जितना तीखा पसंद हो उतनी ज़्यादा डाल सकते हैं। इससे कलर और टेस्ट बहुत अच्छा आता है, तो इसे ज़रूर डालें। मसालों के साथ ही नमक भी डाल देते हैं। नमक स्वादानुसार डालना है और बड़े ध्यान से, नमक बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब इन सारे मसालों को मिलाते हुए थोड़ी देर अच्छे से पका लेंगे। मसाले जब अच्छे से पक जाएंगे तो इसमें अच्छे से खुशबू आने लगती है और मसाले तेल भी छोड़ देते हैं। गाजर भी साथ में सॉफ्ट हो जाएगी, टमाटर भी पक जाएंगे। तो सारी चीज़ों को हमने एक साथ ही पका लिया है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। पानी हमें इतना डालना है कि ग्रेवी बहुत ज़्यादा पतली ना हो। सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे और इसे ढककर उबाल आने देंगे। गैस के फ्लेम को अभी लो कर दें और तब तक हम नाश्ता चेक कर लेते हैं। 10 मिनट में ये नाश्ता बहुत ही अच्छे से पक जाता है। फिर भी हम इसे एक बार स्टिक से चेक कर लेते हैं। स्टिक एकदम क्लियर निकल रही है, यानी कि ये नाश्ता एकदम बढ़िया से पक गया है। आप देख सकते हैं बिना तेल का भाप में ये बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता बन करके तैयार है। इसे गर्मा गर्म अपने मनपसंद किसी भी चटनी के साथ इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आधे इसे नाश्ता के रूप में सर्व करें और आधे की सब्जी बना लें। इधर ग्रेवी में भी उबाल आ गई है, तो अब हम इसमें गाजर के गट्टे डाल देते हैं। ये बिना तेल के गट्टे बहुत ही टेस्टी लगते हैं, तो इसे हम डालकर अच्छे से मिलाएंगे और इसे अब ढक देते हैं और पाँच मिनट तक अच्छे से पकने देंगे। गैस के फ्लेम को एकदम लो कर दें और लो फ्लेम पर पकने दें ताकि इसकी ग्रेवी सूखे नहीं। इसे बीच-बीच में चलाते रहें ताकि गट्टे के अंदर मसालों का स्वाद अच्छे से आ जाए। तो इसे ढककर हमने पाँच मिनट तक पका लिया है। ये सब्जी अच्छे से पक गई है, बहुत ही टेस्टी लगती है। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद भी आएगी और इसे आप हमेशा बनाना पसंद करेंगे। सब्जी अच्छे से पक गई है। अब हम इसमें हरा धनिया डालेंगे, इसे अच्छे से मिलाएंगे और गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। आप देख सकते हैं ये कितनी ज़्यादा स्वादिष्ट लग रही है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही टेस्टी सब्जी बन करके तैयार है।
गाजर से बनी इतनी टेस्टी सब्जी आज तक आपने ना तो बनाई होगी और ना ही खाई होगी, तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बनाएंगे, खाएंगे तभी तो पता चलेगा कि ये कितनी ज़्यादा स्वादिष्ट है। तो आप इसे फटाफट से बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि गाजर गट्टे की ये सब्जी आपको कितनी ज़्यादा पसंद आई। आप इसे रोटी के साथ या चावल के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। दोस्तों, गाजर गट्टे की सब्जी बनाने की ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसी ही टेस्टी टेस्टी लाजवाब एकदम नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।